नमस्ते दोस्तों आज सुनिये हिंदी की सुप्रसित दिलेखी का मेहरुन निसा परवेश जी की लिखी हुई कहानी क्यों नहीं तो प्रस्तुत है उनकी कहानी क्यों नहीं कोई बड़ी जोर जोर से दर्वाजा पीट रहा था नल के शोर में पहले मुझे कुछ सुनाई ने दिया पर बाद में ऐसास हुआ तो मैंने जल्दी से नल बंद किया तब अंदाजा हुआ कि कोई दर्वाजा पीट रहा है क्या बात है? कई गंटों में नाना बंद करो और जल्दी बाहर आ जाओ, गुडिया I.S. में आ गई है, इन्होंने कहा, क्या? मैं चौँक पड़ी, मैंने जल्दी जल्दी कपड़े पहने और बाहर आ गई, मेरा कलेजा मुँ में फस रहा था, देखा घर में हंगामा सा था, ओ, तो मैं एक I.S. बेटी की माँ बन गई हूँ, इतनी सारी खुशी, एक आए कितनी खुशिया मेरी जोली में कैसे आ गए? मैंने गुडिया को खीच कर सीने से लगा लिया और उसका माथा चूम लिया, उसकी आखों में खुशी के धेर सारे आसू थे, मेरी ये नन्नी सी बिटिया I.S. हो गई है, मैं सो सोचकर ही पागल सी हो रही थी, उसके पापा लगातार फोन लगा लगा कर अपने सारे दोस्तों वो खबर दे रहे थे, रामू जीप में मिठाई लाने बाजार दोड़ा था, सारा घर सिमट कर एक कमरे में आ गया था, बाई, दीनू, रामू, सबने जैसे काम न करने की हरताल कर दी थी, और सब काम धाम छोड़ कर गुडिया को घेरे बैठे थे, मम्मी, क्या सचमे में आ पूरा नहीं हुआ था, पर आज उसे होता देख मैं खुद हैरान थी, बाहर से भी धेर सारे फोन आ रहे थे, जो सुन रहा था, वही फोन पर बधाई दे रहा था, और इस धेर सारी जश्न भरी खुशी के वातावारन में भी मुझे उस दिन की बरस्ती निराज गुडिया की आँखें याद आ रही थी, हमारे बंगले की एनेकसी में रहने, ट्रेनिंग में आया दिनेश, नहाया शर्मीला सा, सीधा साधा लड़का था वो, पहले ही दिन, जब वो मिलने हमारे हां आया, तो देर तक बैठा रहा, गुडिया और नीतु को मसूरी अकादमी के किस्स सुनाता रहा, सब लोग उसकी बातों में दिल्चस्पी ले रहे थे, किचन में जाकर मैंने दो-तीन डिश बनाई, कम से कम पहली बार खाना खा रहा है, तो जरा ढंक से तो खाले, देर तक खाना चलता रहा, बाते होती रही, जब वो जाने लगा तो हम लोग बाहर बगीच वापस उननों को बाते करता छोड मुडी, तो देखा, अंधेरे बनामदे में गुडिया खड़ी थी, और दिनेश को देख रही थी, बाहर क्योंकि लाइट नहीं चल रही थी, इसलिए उसने मुझे लोटते नहीं देखा था, अचानक मुझे पास देकर हरबरासी गई, औ मैं भी क्षण भर को सोच में पढ़ गई, क्या वास्तों में क्षण भर में ही कोई अपना सा लगने लगता है, दिनेश हमारे घर आता जाता रहता था, दिनेश गुडिया नीतू सब बैठ कर घंटों बाते करते, कभी कभी मैं भी बैठ जाती, इधर मैंने महसूस किया था कि गुडिया अचानक बड़ी हो गई है, उसकी आखों में बचपने की ठुमक कम हो गई थी, अब उसकी जगए लाज के साहे उतरने लगे थे, अब वो चुप-चुप जाता रहने लगी थी, उसकी हर आहट, सुगंद, चाल, ढाल मुझे बताने लगी थी, कि वो सयानी हो और जैसा कि मैं बड़ों की मुझे सुनती आई थी, कि लड़की जब सयानी हो जाती है, तो मा की नीद उर जाती है, मैं भी रात को सो नहीं पाती थी, दिल की धड़कन बढ़ जाती थी, सीने को तक्ये से दबाए इस करवट से उस करवट होती रहती थी, अचानक मुझे ल पीछा करती, एक सयानी लड़की की मा होने का एहसास मुझे हर क्षण सताने लगा था, अचानक उसमें परिवर्तन देखकर मैं भी विचार में पड़ गई थी, गुडियाव ढंक से सजने सबनने लगी थी, घंटों शीशे में अपने को नहारती, घंटों में नहा कर निकल मैं बरामदे में बैठी स्वेटर बुनती रहती, पर लगता मैं सलाईयों पर अपने मन की उधेर बुन को बुन रही हूं, बांध और खोल रही हूं, आँखे सलाईय पर होती पर मन भटकता रहता, दिनेश का हमारे घर आना जाना बढ़ गया था, वो कभी किताब के बहान अकसर घर में आ जाता फिर घंटों नहीं जाता, उस दिन टीवी पर कोई फिल्म आने वाली थी, दिनेश, गुडिया, नीतू सब कमरे में बैटे फिल्म आने का इंतजार कर रहे थे, मैं भी तयार होकर कमरे में आई, दिनेश ने उठकर मुझे नमस्ते की तो मेरी नज़र एकदम से उसके नए स्वेटर पर गई, बड़ा ही सुन्दर स्वेटर था, अरे तुमने तो बहुत प्यारा स्वेटर पहन रखा है, मैंने कहा, फिर गुडिया से बोली, देख गुडिया, उस दिन मैं तेरे पापा के स्वेटर के लिए यही नमूना तो बनाने को कह रही थी, बनने पर कैसा अच्छा खिला है न, मैंने गुडिया को देखा, पर उसकी हालत देखकर मुझे लगा, मैंने कोई गलत बात कह दिये, वो एकदम सकते की हालत में खड़ी थी, दिनेश भी परिशान सा खड़ा था, मुझे दोनों को देखकर बड़ी हैरानी हुई, भला मैंने ऐसा क्या कह दिया, तब ही फिल्म शुरू हो गई, सब लोग फिल्म देखने लगे, पर मेरा मन फिल्म में नहीं लगा, मैं उठकर अपने कमरे में आ गई और पलंग पर लेट गई, क्या दिनेश का स्वेटर गुडिया ने बनाया है, पर कब, धेर सारे प्रश्न मु ऐसे भी दे दिये, कि अपने दोस्त के साथ जाकर कपड़ा पसंद का लेया हो, बाद में मैं व्यस्त सी हो गई और पूछना भी भूल गई, घर में कुछ महमान आ गए थे, मैं उनमें ही लग गई थी, कई बार ध्यान आया था कि पूछू, गुविया ने सूट का कपड़ लिया आया नहीं, एक दिन ध्यान करके पूछा तो बोली, ममी टेलर वो सिलने दे दिया है, मुझे बड़ी हैरानी हुई, कपड़ा मुझे दिखाए बिना ही टेलर वो दे दिया, ये लड़की इतनी बोल कप से हो गई है, घर की स्वामिनी होने के गर्व को चोट भी लगी पर काफी दिन हो गया सूट सिलकर आया नहीं, मेरे भी दिमाग से बात निकल गई, एक दिन मैं डिजाइन की किताब में स्वेटरों की डिजाइने देख रही थी, एक डिजाइन पर मेरी नजर ठहर गई, मुझे डिजाइन पसंद आ गई, सोचा इनके लिए नया स्वेटर बनाना है क्यों ना यही डिजाइन डालू, मैंने गुडिया को आवाज दी और उसे डिजाइन दिखाते हुए उससे राय ली, देख गुडिया, तेरे पापा के स्वेटर के लिए डिजाइन कैसी रहेगी, अच्छी है ममी, कहते हुए गुडिया ने वो किताब उठा ली, अपने आलस जोडों के दर्द के कारण मैं तो स्वेटर बनाने की बाट टालती रही, पर आज उसी डिजाइन का स्वेटर दिनेश को पहने देख कर महरान थी, तो गुडिया ने अपना सूट का कपड़ा नहीं लिया, और उन ले आई, चुपके चुपके अपने कमरे में स स्वेटर बनाती रही, और वो भी वही डिजाइन जो मुझे अपने पती के लिए पसंद आई थी, उसने वही डिजाइन अपने खास उपहर के लिए चुना, बातें मेरे सामने कुलती जा रही थी, यानि चडिया के पंग तयार हैं, और वो अपना नया घुसला बनाना चा गुडिया रात रात बर अपने बिस्तर पर जाकती रहती, मैं कभी कोई टेबलेट पगरे ढूने के बहाने उसके कमरे में जाती, तो वो जाकती मिलती, एक दिन जम मैं उसके लंबे बालों में तेल डाल रही थी, तो मैंने उसके मन को टटोला, गुडिया दिनेश कैसा बात करूं, ममी, कहकर उसने मेरी गोद में अपना सर छिपा लिया, एक दिन जब ये दाड़ी बना रहे थे, तो मैंने बातरूम में टौवल, बन्याइन, अंडर्वियर लटकाते हुए कहा, क्या आप गुडिया के लिए कुछ सोचना नहीं चाहिए, क्या सोचना चाहिए, उन्होंने बात को टालते हुए कहा, यही कि वो सयानी हो गई है, अब उसके ब्याह की बात सूचनी चाहिए, ठीक है, देखते हैं, सोच लेंगे, बात को टालते हुए, उन्होंने दाड़ी बना कर वाजबेशन में ब्रश जल्दी से धोया, बात समाप करने की ये उनकी गरेलू मसले कहने का भी बस दाड़ी बनाते समय मौका रहता है, और मैं इस मौके को नहीं चूकती थी, वरना सारे दिन वे हाथ से उड़ी चिडिया की तरक फुर हो जाते, तो फिर हाथ ना आते, दिनेश कैसा रहेगा, मैंने जल्दी सुनके दरवाजा बंद करने से पहल भी वे मेरे मसले उठाने तक अपना एक ना एक काम निप्टा ही लेते थे, मार दिया ना चक्का, उन्होंने पलट कर मुझे हैरानी से देखा, तुम औरते होती बड़ी तेज हो, औरत ना होती तो दुनिया चलती ही नहीं, सही में मेरा ध्यान तो कभी दिनेश की तरव गय क्या ही नहीं, आई एस लड़का मिल जा, इससे अच्छा और क्या होगा, बाहर आकर मैं भी प्रसन थी, बस इसी उधेड़ बुन में रही कि दिनेश के मन को कैसे टटोलें, आखर एक दिन मैंने उसे पकड़ ही लिया, गुरिया कॉलेज में थी, नीतु स्कूल गया था, न इतनी बेहनों की शादी हो गई, उसकी कहीं शादी तो तै नहीं हो गई, नहीं आउंटी नहीं, कहते हो शर्मा सा गया, भई मैंने तो इसलिए पूछा कि क्यों की पता है, मसूरी से ही लड़कों का हाका शुरू हो जाता है, वहाँ तो सुना है लोग लड़की और गट्री दोनों लिय गूमते हैं, फिर साथ की लड़कीों से भी चकर चल जाता है, तो सब कुछ पहले ही हो जाता है, है ना, हाँ आउंटी सही है, वो हसा, हाँ तुमारे अंकल कहते है, जो लड़कियां अच्छी रहती हैं, उनकी शादी तो वहीं साथ के लड़कों से तै हो जाती बची खुची तो सब छटा छटाया माल होती है और आंटी बचे लड़के उसने मजाक से पूछा वो हम जैसी बेचारियों के पलों में बांदे जाने के लिए रह जाते हैं मैंने हसते हुए कहा पर लड़कियों को तो छटा माल कह दिया जाता है खुद उन्हें कहा जाए तो अकल सही हो जाए अंकल कैसे छटे रह गए उनका कहना है कि जब लड़की वाले आते थे तो वे खिसक जाते थे सही बात तो यह है दिनेश तुमारे अंकल को पता था कि आये इस लड़की तो एक महीना भी नहीं चला पाती इनके साथ तुम्हें गुडिया कैसी लगती है मैंने अचानक उसके कप में केतली से चाय डालते हुए पूछा जी वो जैसे चोरी करते अचानक पकड़ लिया गया हो देर तक चुप रहा फिर कप को देखते हुए बोला आंटी आपने मेरी प्रॉब्लम सभाप्त कर दी कई दिनों से लगातार मैं भी यही सोच रहा था पर आपसे बात करने की हमती नहीं हो रही थी हम अंतर्यामी जो ठहरे मैं हसी दिनेश खुश-खुश घर से गया मैं भी सारा दिन खुश थी बिटिया इतनी जल्दी निपट जाएगी यह तो सोचा ही नहीं था साती मिसेश वर्मा मिसेश शर्मा को देखो कितनी परिशान है लड़की एमे की यह पांस साल से घर में बैठी है दहेज यह खटा करते करते कुबेर का खजाना हो गया है वे तो हर किसी के सामने बिटिया का सौधा करने बैठ जाती है खुले आम बोलती है पांस लाग का तो सामान जोड लिया है मांगेंगे तो और दे देंगे और उसने तो अभी गुडिया के नाम पर एक रुमाल भी नहीं सिला है और बात तेह हो गई इसको कहते हैं तकदीर शाम को ये ओफिस से लोटे तो टेलीफोन फाइल देखने की बजाए मुझे खुशने लगे घर में मैंने भी सूचा कि आज बात क्या है मुझे तलब करते ही पूचा बही क्या हुआ कुछ दाना वाना चिडिया को फेका की नहीं चिडिया मैं ठुमकी शेर को शेर को दाना फेकने की जरूत नहीं होती वो अपना शिकार खाने खुदी आता है अपना शिकार वो दूसरे को खाने नहीं देता रियली वे अचम्बे में पड़ गए तुमारे हाथ तो बड़े बड़े टेड़े भी सीधे हो जाते हैं चलो इसी बात पर बढ़िया चाय हो जाए वो शाम बढ़ी ही अच्छी गुजरी शादी के बात की मुझे याद नहीं कि इससे बढ़िया कोई शाम कहीं हो या हम दोनों एक बिंदू पर जुड़े हूँ मैं धेर धेर सपने बुनने लगी थी अपनी आदत से मजबूर बस चहां बैठती गुमसुम बैठ जाती और घंटों पहरों सपनों का हाट कोले बैठ जाती बस मेरा समय कर जाता कब दिन हुआ कब रात बीद कहीं पता ही नी चलता गुड़िया को दुलहन बनी देखती दुनेश को दुला मैं सजी बनी बेटी की शादी के तैयारी में व्यस्त हूँ खुब बड़ा शामियाना लगा है देर सारे मेमान उपहार दावत जश्न बैंड गुड़िया को हल्दी लग रही है नाच हो रहा है सब छेड़ रहे है दुलहन बनी शर्माई सी गुड़िया को अपने ही रूप को यो सजा सवरा और निकरा दोबारा देख कितना भला लग रहा है खुब बनने गाये जा रहे हैं बरात आई है समधियों के लिए गालियां गायी जा रही है सब दुला दुलेन को ही देख रहे है है कैसी राम सीता किसी जोड़ी है है गुड़िया को नजर न लग जाए मैं एतिहातन लोहे का छोटा सा चाकू से दे रही हूँ भावरे पड़ रही है है ये क्या मैं क्यो भावर देख रही हूँ कहते हैं बेटी की भावर और नदी में बाड़ पर आई भावर को कभी ने देखना चाहिए मैं आखे बन कर लेती हूँ गुडिया विदा हो रही है वो मेरे गले से जूल कर रो रही है हाई लड़कियों को कैसे विदा दूँ आँख से आसू बहने लगते हैं और मैं बैठे बैठे रोना शुरू कर देती हूँ फिर मेरी तब्यत खराब होने लगती है और मैं जाकर पलंग पर लेट जाती हूँ और लंबी लंबी सांस लेने लगती हूँ हमारा बंगला जो धेर धेर पेड़ों से घिरा था बाहर की चकशक से दूर उसकी शांती मुझे बहुत अच्छी लगती थी कशनार का बड़ा सा पेड जिसकी पत्यां पीली पढ़कर जढ़ने लगी थी फूलों से डग गया था पेड की हर डाल फूलों से लद उठी थी हलके बैंगनी और सफेद रंग के मिश्रित फूलों में बहद आकरशन था कशनार के चांदनी रंग के तने को तोतों ने जगे जगे से खोकला कर उस पे अपने डेरे डाल लिये थे मैं घर का काम निप्टा कर यहीं आकर बैठ जाती थी और घंटों गुमसुम सी बैठी यहां की हलचल पर खा करती अशोक और मौलसिरी की घनी चाया ने वहां ठंडग बना रखी थी मौलसिरी की पत्या इतनी घनी थी कि सूरज की गुसपैट नाकाम साबित हो गई थी तरह तरह की धेड़ धेड़ चड़िया थी जिनके शोर से वो शांत इलाका आबाद था गुरिया और दिनेश अब खूब फ्री हो गए थे या मैंने उन्हें फ्री कर रखा था वो गंटों अशोक और मौलसिरी की घनी चाया में बैठे रहते शाम जैसे जैसे होने लगती ना जाने कहां कहां से धेड़ धेड़ चड़िया जुंड की जुंड वहां आने लगती और अपने लिए सुरक्षित इस्थान की टोह में आपस में लड़ने लगती लगता था सारे आसपास के इलाके की चिडियां यहीं आकर रात में डेरे डालती थी यह उनकी बेहत पहचानी सी जगए थी कभी-कभी तो अंगिनत चिडियों की आपस की चक-चक से किसी मेले के शोर सा आभास होता मनुश्य का आतंक भै हर जगए है पर यहाँ चिडियों के आतंक ने मनेश्य को भी डरा रखा है सोचते मुझे हसी आ गई गुडिया और दिनेश मेरे पास आकर बैट जाते और तब हम तीनों मिलकर भविश्य के सपने बुनते देखो तुमारी पहली पोस्टिंग कहा होती है मैं दिनेश से कहती शादी पोस्टिंग के पहले ही हो जाए तो ठीक रहेगा जब तुम वापस मसूरी को जाओगे तो दोनों साथ जा पाओगे अच्छा रहेगा एक दिन जब मैं बैठे बैठे गुडिया की शादी का प्लान तयार कर रही थी तो गुडिया के पापा मेरे पास आकर बैठ के गुडिया, दिनेश और नी तू दुसरे कमरे में बैठे ताश केल वैए थे तुमने दिनेश और गुडिया को इतनी छूट दे रखी है क्या ये ठीक है? क्यों क्या हुआ इसमें बुरा क्या है? मैंने चौक कर पूछा मान लो ये शादी नहीं हो पाई तो क्यों नहीं हो पाईगी मैंने चिर कर कहा कोई हमारा जमाना तो है नहीं जब चाहने वालों के लोग दुश्मन हो जाते थे खुद माबाब दुश्मन हो जाते थे अब इसे गुणों में शामिल कर लिया गया है फिर भी अब घर बैठे आई इस लड़का मिल गया ये क्यों नहीं सोचते मैंने दिलेरी से कहा इतने अच्छे लड़के के लिए तो हर कोई फंदा फेकने बैठा है अचानक दिनेश के घर से टेलिक्राम आया कि उसकी मा बीमार है सारे घर में हलचल सी मच गई दिनेश के चेहरे पर हवाईयां उने लगी दिनेश को परेशान देखकर गुडिया का चेहरा सूप किया वो सारे दिन लगी रही और दिनेश के जाने की तयारियां करती रही मैं सारे दिन रसोई में लगकर रास्ते का खाना तयार करती रही तीन दिन का रास्ता था दिनेश अकेला ही नहीं सारा घर परेशान था मापाप को दिखाने के लिए दिनेश ने गुडिया के कई फोटो रख लिए गुडिया के पापा दिनेश को बार बार ताकीत करते रहे कि जाते ही मा की खबर फोन से देना फिर मौका लगते ही शादी की बात कर लेना आदी सब दिनेश को छोडने स्टेशन तक गए गुडिया का रो रो कर मूँ लाल पड़ गया था दिनेश का मूँ भी रुआसा हो गया था दोनों की यह हाला देख मेरा दिल अलग दूबा जा रहा था ट्रेन छूटी तो हम लोग दिनेश को विदा कर मुड़ गए पर गुडिया दूर तक जाती ट्रेन को देखते हाथ हिलाती रही और रोती रही बड़ी मुश्किल से समझा कर हम लोग उसे वापस घर ला पाए अपना ही घर जैसे पराया हो गया था सब यही था सब कुछ अपने स्थान पर था सारे लोग वही थे पर जैसे दिनेश के ना रहने से सब शूने सा हो गया था अजीब सा खाली-खाली पन घर के कोने-कोने में समा गया था सब जैसे चुप-चुप से हो गए थे किसी के पास कहने को बोलने को जैसे कुछ शेश नहीं रह गया था पहले वही चिडियों का शोर कान के परदे फाड़े डालता था पर अब वही शोर कानों को अच्छा लगता था चलो कोई तो बोल रहा है गुडिया अपने कमरे में ही पड़ी रहती कभी खाती कभी नहीं खाती यह तो दिनेश के जाने के बाद मुझे पता चला कि इस घर का हर काम दिनेश के लिए ही होता था यहां तक कि मैं खाना भी पकाती थी तो दिनेश को ध्यान में रखकर उसे तरह तरह की चीजें खाने का शौक था और जैसे सारी रसोई उसी के लिए बनती अब तो खाना खाने की रूची वाला कोई था नहीं गुडिया के पापा तो दस नक्रों के साथ ले दे कर दो रोटी पहले खाते थे अब तो जैसे दो रोटी की भूग भी उनकी खतम हो गई थी जैसे किसी ने जादू की छड़ी घुमा कर जीता जाकता महल पत्थर का कर दिया था हम लोग दिनेश का इंतिजार ही कर रहे थे और सोच सोच कर परिशान हो रहे थे कि पता नहीं इसकी मा का क्या हाल है गुडिया टेली फोन लगा लगा कर परिशान हो रही थी पर दिनेश से बाती नहीं हो पा रही थी ऐसे संकट से भरे दिनों में अचानक दिनेश की लगवग एक माह बाद चिठी आई पहले तो सारा घर चिठी के समाचार से खुशी से पागल सा हो गया पर जब गुड़िया ने चिठी पढ़ी तो वो लगवग चीक कर सोफे पर बैट गई और रोने लगी मैंने जल्दी से गुड़िया के हाँ से चिठी ली और पढ़ी तो लगा मेरी तबियत फिर खराब होने वाली है सारा घर जैसे गुड़िया के दुक को ढोरा था दिनेश ने लिखा था कि उसकी ममी का दिहान थो गया और मरते मरते ममी की इच्छा उसे पूरी करनी पड़ी उनकी बहन की अनाथ लड़की से उसे शादी करनी पड़ी ममी ने तुरंट पंडित को बिला कर अपने सामने ही फेरे डिलवा दिये दिनेश ने बहुत बहुत माफी मांगी थी पत्र पढ़कर मैं बहुचकी सी रह गई गुडिया अपने कमरे में जाकर बंद हो गई मैं भी अपने पलंग पर जाकर लेट गई सारे घर में मातम सा चागया अब दिनेश के मिना इस घर की कल्पना भी नहीं हो सकती थी नीतु ने दफ्तर फोन कर अपने पापा को सब बता दिया वे भी दफ्तर से बदहवास से भागे आए और आते ही गुडिया के कमरे की तरफ गए पर उसका कमरा भीतर से बंद था काफी खट-खटाने पर भी नहीं खुला तो फिर मेरे पास आकर पलंग पर बैट गए धैरे रखो इतना दुख करने से कैसे होगा उन्होंने समझाने की गरस से कहा चुप रहो मैं चीखी तुमने भी तो बस लड़कियों के साथ खिलवाड़ी किया है कभी प्रेम किया होता तो समझते दर्द को तुम तो हर बात में मुझे ही दोश देने लगती हो वे दुखी हो थे आकर मैं भी तो उसका बाप हूँ ना उनका इतना बोलना था कि मैं मुँ में रुमाल ठूस कर फूट फूट कर रो पड़ी मेरा मन लहू लुहान हो रहा था पहले प्रेम की चाहत कितनी होती है मन को उस पहले सपने के तूटने का कितना दर्द होता है इनसान जिन्दगी भर के लिए कमजोर हो जाता है ये बात मैं जानती थी सारे लोग कहते थे सुंदर्दा में गुडिया मुझ पर गई है पर किस्वत में भी वो मुझ पर जाए ये बात मैं सोच भी नहीं सकती थी इसलिए आज फिर एक सपने का एक जिन्दगी का एक मूरत का तोड़ा जाना मुझे भीतर से खल रहा था इस दर्द को मैं पहचानती थी पर इस दर्द को गुडिया भी पहचाने ये सह नहीं सकती थी शीशम के उस विशाल रक्ष की लगभग सूखी टहनियों पर जिसके हरे पत्ते पीले पढ़कर जढ़ गए थे उसकी नंगी होती टहनियों पर अकसर भरी दोपहर को धेर सारी फाकता रंग बिरंगी काली चड़ियां आकर बैठ जाती और अपने आप में डूबी सी जाड़ी की दोपहर का सेक लेती थी शीशम का पेड उचा था इसी कारण उसकी टहनियों पर धूपी काफी देर तक टिकती थी आज शीशम की टहनियों पर काले रंग की लंबी चोचवाली चड़िया आकर बैठी थी मैं अपने कमरे की खिड़की के पास चुप सी खड़ी बगीचे की चहल पहल को देख रही थी मट मेले छितरे हुए बादल को लगबग छूता एक पक्षी अपनी जिद में अड़ा जा रहा था जैसे बादलों को ललकार रहो कि तुम से उचा मैं उड़ सकता हूँ मैं देर तक आकाश को देखती रही जिस दिन से दिनेश की चिट्टी आई थी मैं गुड़िया से बोली नहीं थी बोलती भी क्या जानती थी सांतोना देने से दर्द और बढ़ जाता है जाने एका एक कहां से मुझे में हिम्मत आ गई और मैंने अपने को सहेजा समीटा बातरूम में जाकर मुँहात होया और अल्मारी से निकाल कर बढ़िया साड़ी बढ़ ली बालों को खोल कर जूरा बनाया यानि अपने को हर तरफ से चुस्त दुरुस्त किया अपनी जिन्दगी के हार मुझे स्विकार थी पर मैं बच्चों को उनकी जिन्दगी में हारने ने देना चाहेती थी कमरा खोला तो देखा वो मनहूर सूरत बनाये छट को एक टक देख रही थी उसे देखकर मेरा मन फिर भावुक होने लगा पर मैंने तुरंत अपने को संभाला और उसे पुकारा गुडिया मेरी आवाज पर वो जैसे डाल के तोड़े हुए फूल की तरह मेरी गोद में सिमटाई और तड़प कर रोने लगी मम्मी अब मैं क्या करूँ वो मेरी गोद से चिपकी हुमक हुमक कर रोती रही मैं देर तक उसकी पीट को सहला कर उसे धीरज देती रही और फिर मैंने उसके माथे को चूनते हुए कहा गुडिया दिनेश की इस बुझदिली का यही तमाचा भरा जवाब होगा कि अब तुम खुद I.E.S. बन कर दिखाओ मैं दूसरी मा की तरह तुम्हें अच्छे रिष्टे का जूटा आश्वासन नहीं दूगी दुनिया में कहीं अच्छा नहीं है जो व्यक्ति खुद स्वालंबी होगा वही दुनिया का सच्चा आनत प्राप कर सकता है और आत्म निर्भर होने के लिए साहस विश्वास एवं परिश्रम की अतियावशकता है छोटी छोटी विपत्तियां जो हमेशा इंसान को कमजोर कर देती हैं इनसे परे हो जाओ अपने को ठोस बना लो क्या सच्च गुडिया ने चौक कर मेरी और मूँ ठाया क्या मैं आईयेज बन सकती हूँ उसने पहली बार मुझे अच्छे से देखा उसकी आखों में धेर सारे आंसू भरे थे इसके बावजूद उनमें चमक थी हाँ क्यों नहीं मैंने उसमें आत्मिश्वास भर दिया बुडिया की भीगी आखों में नई राहत नई चमक तेर गई और उसकी आशू भरी आखें मुस्कुरा उठी अभी आप सुन रहे थे मेरुन निसा परवेज जी की लिखी हुई कहानी क्यों नहीं कहानी आपको कैसी लगी मुझे जरूर लिखिएगा मैं प्रतीक्षा करूंगी फिर मिलेंगे किसी अच्छी सी कहानी के साथ आपका समय शुब हो, सुन्दर हो, मंगल मैं हो